बिस्मिल्लाइर्माइर्खीम असनाव लेकूम दोस्तों मेरा नाम है तो असीफी जाल्स और आप देख रहे हैं देजी नोट्स चीप चैनल तो गाई साफ्टे इंजिनेरिंग पार्टू के नोट्स चोई वो कंटीनिव है और आज हम लेक्चर निम्बर फोर में सीकेंगे ब स्क्राइब करें और बैल हैकन को भी जरूर दबाएगा ठीक है तो गाई शुरू करते हैं सौफ्ट्वेर आर्किटेक्चर को तो गैस साफ्ट्वेर आर्किटेक्चर क्या है कि दे लॉजिकल स्ट्रॉक्चर और लॉजिकल रेलेटिवीटी अफ़कंपनेंट सफसों फेर इप्लिकेशन है आपके पास जो सिस्टम है या इसी तरह एक सोफ्ट्वेर है उसका आप डाइग्रमेटिक लिए दिखाते हैं उसको ठीक है कि इसमें यह फंक्शनलिटी मौजूद है इसमें एंड यूजर यह है और इस तरह एंड यूजर यह है ठीक है तो इसको हम क्या क इसमें यहां पर आपको एक सोफ्ट्वेर आर्गिटेक्चर जो वह दिखाई दे रहा होगा ठीक है जो के यूजर पूरा सिस्टम है टिकेट सरीदने के लिए तो जहां पर क्या होता है एक सेलर जह है मतलब जो हमारे पास होल सेलर है तो वह क्या करता है मुवी प्राइस जो है वो सेट करता है इसी तरह टिकेट प्राइस जो है वो सेट करता है और इसी तरह टाइमिंग जो है वो सेट करता है तो यहां पर जो मशीन है मतलब जो सिस्टम है वो क्या करता है वो यहां पर क्या करता है टिकेट प्राइसिंग और जो टिकेट नमबर है और इसी तरह ज तो guys, यहाँ पर मजीद पढ़ते हैं कि the software architecture will be made or structured in such a way that will achieve the milestone तो guys, यहाँ पर software architecture आपने इस तरह बनाना है जिसमें आपको पता चले कि कौन-कौन से milestone मेने achieve करने है, कौन-कौन से functions मेने achieve करने है मतलब जिस तरह कि आपके पास activity diagram है, जिस तरह कि आपके पास class diagram है, तो सारे diagrams आपको प्रोवाइड करते है, आपके functionality प्रोवाइड करते है, आपके activity जो है वो provide करते है तो it is the process of defining a structured solution to meet all the technical and functional requirements तो guys, जब आपके पास user आता है, और आपको कहता है, कि मुझे यह functionality चाहिए, तो आप guys, उन functionality को achieve करने के लिए, मतलब कुछ diagram बनाते हैं, class diagram हुआ, activity diagram हुआ, जितने भी आपके पास diagram है, तो आप बनाते हैं, तो वो इसलिए ही बनाते हैं, कि आप किस तरह best तरीके से, जो है जितने भी आपके पास functional requirements होते हैं, ठीक है, technical requirements होते हैं, तो सारे requirements को आपको मदे नजर रखते हुए, मतलब आपको एक structure बना के, आपने software architecture जो है, वो बनाना है, जिसमें आप यह देखेंगे, किस तरह में performance ज्यादा हासिल कर सकूँगा, किस तरह में security ज्यादा हासिल कर जो risk के analysis है, उस face को, जो है, वो cover करूँगा, ठीक है, तो इसको हम क्या कहेंगे, software architecture कहेंगे, ठीक है, तो guys, जब हमने बात की goals की, कौन से goals होने चाहिए, यहाँ पर, कौन से goals है, software architecture है, architecture case, तो guys, यहाँ पर क्या है, कि expose the structure of this software, ठीक है, तो structure जो है, वो exposed हो जाता है, कि क्या- तो भी आपने innerly, मतलब, जो coding आपने की है, C++ में, जितने भी आपने inner structure है, वो hide हो जाता है, आपने सिर्फ expose करना है, upper structure को, ठीक है, इसी तरह realize all the use cases and scenarios, ठीक है, use cases आपने, जो है, वो draw करने है, कि क्या-क्या यहाँ पर हो रहा है, क्या-क्या नहीं हो ठीक है, इसी तरह must handle both functional quality requirements, ठीक है, तो guys, यहाँ पर मैंने जिसा कि आपको बताया कि जो software architecture है, तो उसमें basically यही होता है, कि आपके पूरी system की functionality जो है, वो आज आती है, कि इसमें क्या-क्या हो रहा है, ठीक है, इसी तरह try to address the requirements of all the stakeholders, तो stakeholders मतलब, जिस तरह के हमारे पास जो manager's admin side है, तो हमने यहाँ इंक्लूड करने, ठीक है, तो guys, आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं, नए वीडियो के साथ इस वीडियो को like करने हो, चैनल को subscribe करने, अलाहाफेज,